नमस्ते friends, welcome back to the channel. Friends, आज के वीडियो में आप देखोगे कि मैं अपने जो गमले हैं उनका मेकओवर कर रही हूँ और आपको भी थोड़ा आइडिया आ जाएगा, इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, ये जो है ना, जो बक इस टाइप से थी, जैसे शादी विवाह में ऑयल आता है ना, तो उस टाइप की ये थी, तो बहुत पुरानी है मेरी। तो इसको देखिए मैंने कट कर लिया था, तो ऊपर का पोर्शन अलग था, वो भी आपको आगे दिखाऊंगी। और इसके ऊपर देखिए पहले मैंने ये लेस डाल के इस पे और यूज़ किया था इसको कुछ टाइम के लिए। उसके बाद फिर ये पुरानी कुर्ती का जो नीचे का पार्ट था वो मैंने इसके ऊपर लगा दिया था जब लेस ख़राब होने लगी थी। और फिर क्या, जैसे थोड़ा धूप में रहता था तो ये बिल्कुल ख़राब सा हो गया था, तो अब मैं इसका फिर से मेकओवर कर रही हूँ। तो ये सब कुछ इसका हटा दूंगी। और देखिए आप इसके प्लांट्स की जो ग्रोथ भी देख रहे हैं, तो अच्छे से इसमें ये ग्रो कर रहा है। तो मतलब हर वक्त मैं ऐसा नहीं कि मार्केट से ही प्लांटर लेके आती हूँ, घर पे भी जैसे इस टाइप से कुछ वेस्ट जो प्लास्टिक होता है उसका यूज़ कर लेती हूँ। देखिए ये इस टाइप से कोई पहले आती थी राग वनस्पति, इसका ये ऑयल था तो, और मैं इसके ऊपर यूज़ कर रही हूँ ऑयल पेंट का। तो मतलब धूप में भी अगर जैसे इसको रखूँगी तो जल्दी से ऑयल पेंट जो है ख़राब नहीं होता है। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेना, क्योंकि ऑयल जो है वो ऊपर इसमें आ जाता है। तो पेंट को अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो ज्वेलरी वगैरह पहनी है उसको हटा देंगे, क्योंकि ऑयल पेंट लग जाएगा तो फिर वो अच्छे से उतरेगी नहीं, आपकी ज्वेलरी ख़राब हो जाएगी। और ग्लव्स पहने तो आप ग्लव्स पहन लीजिए। मैं इसमें ऐसे ही बिना मतलब कि मेरे हाथ ना ग्लव्स में चलते नहीं है, स्पीड मेरी कम हो जाती है, तो मैं ग्लव्स पहनती नहीं हूँ, बहुत गंदी आदत है मेरी। तो फटाफट से अब इसको, अब जैसे इसके अंदर पौधा लगा हुआ था तो थोड़ा सा मुश्किल हो गया था, हैवी भी हो रहा था ना, मतलब खाली होता तो फटाफट से हो जाता। तो मैंने इसको कर दिया है पेंट। और फिर चलिए आगे आपको दिखाती हूँ इसके ऊपर का पोर्शन। तो इसमें भी मैंने प्लांट्स लगा रखा था, तो वो अब मैंने इसको मतलब देखिए इसका इस टाइप से ऊपर का था, तो इसको भी अब कर लेते हैं दोबारा से क्लीन और इसको करते हैं अब सुंदर से पौधे में डेकोरेट। तो देखिए, सॉरी प्लांटर में डेकोरेट, सुंदर से पौधे नहीं, सुंदर से प्लांटर में। तो इसको भी मैं सेम पेंट कर रही हूँ। और पेंट मतलब ये मेरे पास घर पर रखा था तो मैं इस कलर का यूज़ कर रही हूँ। वैसे तो मैं मतलब कुछ ब्राइट <laughs> कलर करती, लेकिन ये अब अवेलेबल था तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। तो इसके ऊपर भी मैंने सेम वही पेंट कर लिया है और अच्छे से करके इनको। और ऑयल पेंट है तो सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो मैंने आज इनको मॉर्निंग में ही मैं मतलब लग गई थी, तो इसको मॉर्निंग में करके रख दूंगी और शाम तक ये अच्छे से सूख जाएगा, या फिर मैं नेक्स्ट डे इस पर अच्छे से जब ये सूख जाएगा फिर आगे का काम करूँगी। तो देखिए अगले दिन मैंने इसको देखा तो ये बिल्कुल अच्छे से सूख गया था। अब देखिए इसको थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी। तो ये जो बीच की इसमें खाली स्पेस है ना, इसमें मैं ये जो जूट रोप होती है वो बस कवर कर दूंगी फेवी बॉन्ड लगाकर अपना। तो बाकी कोई भी मैं एक्स्ट्रा इसमें मतलब कि तामझाम नहीं कर रही हूँ, सिंपल सा रख रही हूँ। और आपके ऊपर आपकी क्रिएटिविटी, आप कैसे भी मतलब डेकोरेट कर सकते हैं इस टाइप से, मतलब अलग से कलर वगैरह भी इस पर ड्राइंग कर सकते हैं कुछ भी। लेकिन मैंने बिल्कुल इसको सिंपल रखा है ताकि कोई भी आसानी से बना सके। तो बस इसको दोनों ये जो यहाँ पर हमें पट्टी सी दिख रही है उसके अंदर मैं ये लगा दूंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लगा दी है दोनों जगह पर। और अब है ना इसके हम बनाएंगे स्टैंड बनाएंगे, पैर बनाएंगे। तो देखिए मेरे पास ये PVC का पाइप रखा था लंबा सा, तो इसमें से मैंने इसके 3 ये कट कर लिए इक्वल साइज के, तो इसके हम पैर बनाएंगे। अब देखिए मैंने एक कील ली और उसको गैस के ऊपर गर्म कर लिया और इस तरीके से उसको कपड़े से पकड़ लिया और आराम से इसमें छेद कर लेंगे हम। तो देखिए इस तरीके से निशान लगा लेंगे, थोड़ा सा पहले थोड़ा आइडिया आ जाए तो छेद कर देंगे। अब फिर देखिए फ्रेंड्स, कहते हैं ना अगर आपको कुछ करने की चाहो तो आपको कोई कुछ नहीं रोक सकता। आपके पास अगर कुछ अवेलेबल ना भी हो तो देखिए मेरे पास छेद करने का नहीं है तो फिर मैं गैस पे इस तरीके से कर लेती हूँ, गैस पे गर्म करके और नाइफ़ को या फिर जिस टाइप का भी मतलब होल करना होता है तो वो मैं इस तरीके से कर लेती हूँ। और ये अब हो गया। अब इसको देखिए हम कैसे लगाएंगे, जो जिप लॉक आते हैं ना उसका हम यूज़ करेंगे, तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, एक बार आप उनको लॉक कर दो तो फिर खुलेंगे नहीं बिल्कुल भी। तो ये मैं जिप लॉक लेके आई थी और थोड़ा ऊपर और नीचे हम दोनों जगह जिप लॉक से इसको अच्छे से टाई कर देंगे। और ये बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं, बहुत मजबूती से ये इसके जो लेग्स है कहीं नहीं जाएंगे। और जो जिप लॉक होता है उसमें देखिए दो साइड होते हैं, एक प्लेन साइड होती है और एक थोड़ी खुरदरी साइड होती है। तो जो प्लेन साइड में आप लगाएंगे तो वो खुल जाएगा, तो जो खुरदरी साइड है ना उसमें आपको इसको लॉक करना है अच्छे से। तो मैं इसको टाई कर देती हूँ, फिर आपको आगे दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने इसके तीनों लेग्स लगा दिए हैं और जैसे कि इसका जो अब एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम कट कर देंगे। तो थोड़ा सा अगर जैसे आपको कोई हेल्प करने वाला कोई पकड़ लेगा तो फटाफट से ही काम हो जाएगा। मैं थोड़ा अकेली थी ना तो मुझे थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा टाइम लग गया था इसको लगाने में। तो ये कट कर देंगे। अब देखिए जो नीचे इसका ढक्कन दिख रहा था वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, तो मेरे पास एक और ये मतलब इस टाइप की पुरानी लेस रखी रहती है तो उसका यूज़ कर रही हूँ। तो ये भी मैं फटाफट से फेविबॉन्ड से लगा देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
अब देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो ये बन चुका है, लेकिन ये जो इसकी लेग्स थी ना, इस पर मैंने ऑयल पेंट किया था, लेकिन वो क्या इसके स्ट्रोक्स दिख रहे थे अच्छे से, मतलब मुझे अच्छा नहीं लगा। तो फिर मैं ये मेरे पास था वॉल पेंट रखा है ऑरेंज कलर का, तो जो इसकी लेग्स है मैं सिर्फ उसको इस ऑरेंज कलर से पेंट कर रही हूँ। और देखिए आपको दिखा भी रही हूँ कि कौन सा आपको अच्छा लग रहा है। तो देखिए इसमें अच्छे थोड़ा स्ट्रोक्स दिख रहे हैं ना, तो फिर अच्छा नहीं लग रहा था। आप चाहे तो अलग कलर से कर सकते हैं लेग्स को, चाहे तो सेम कलर से कर सकते हैं। और लीजिए हमारा प्लांटर बन करके <laughs> तैयार है। अब देखिए इसके अंदर मैंने होल कर रखा है क्योंकि मैं पहले भी इसको यूज़ करती थी और अच्छे से इसमें प्लांट्स ग्रो होते थे। अब इसके ऊपर हम एक दिया रख देंगे और मिट्टी तैयार करके बस इसमें पौधे लगा देते हैं। तो फिर फाइनल लुक देखिए। और फ्रेंड्स अच्छा लगा हो आइडिया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये देखिए मेरे पास कुछ मनी प्लांट्स की कटिंग थी, तो पहले मैंने इनको कुछ दिनों के लिए वाटर में रखा था, तो इनकी जो रूट्स अच्छे से निकल गई है, वही बस मैं इसके अंदर लगा रही हूँ। और कुछ दिनों के बाद जब ये बुशी हो जाएगा बिल्कुल, तो ये इसका जो लुक है बहुत अच्छा आएगा। तो अभी तो कुछ कटिंग है वही लगा रही हूँ, फिर कुछ दिनों के बाद आपको दिखाऊंगी। तो देखिए हो चुका है मेरा गमला तैयार। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ एक और नई वीडियो में। Bye bye.